हेलो एवरीवन, लेकर आ गए हैं sectors of the Indian economy chapter के मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस, यानी कि जो board exam point of view से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फटाफट से एक एक क्वेश्चन को देखेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, tertiary sector is playing a very significant role in the development of the Indian economy, justify the statement. Basically इस क्वेश्चन के अंदर हमको rising importance of the tertiary sector की बात करनी है। एंड बच्चा पार्टी, अगर आपने मेरे से पढ़ाई करी है कभी भी तो आपको पता होगा कि मैम ने इस क्वेश्चन को काफी ज्यादा ही इंपॉर्टेंट डिक्लेयर कर रखा है। एंड मेरे हिसाब से this is a board prediction question, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पॉइंटर्स आपको सारे के सारे पता ही हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है बेसिक सर्विसेज, जैसे कि अस्पताल हैं, आपके स्कूल हैं, कॉलेज हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, हॉस्पिटल्स हैं, post telegraph services, transport, banks, insurance, ये सारी कुछ ऐसी बेसिक सर्विसेज है जिनकी जरूरत हर जगह पर होती है और सारी सर्विसेज को प्रोवाइड कौन करता है? Tertiary sector. That is why it is very important. Second point है यहाँ पर कि development of primary secondary sector. तो यार देखो, प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर जब डेवलप करते हैं, ग्रो करते हैं, तो उनको डेवलप करने के लिए भी टर्शरी सेक्टर की जरूरत पड़ती है। ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी हो गई, स्टोरेज फैसिलिटी हो गई, बैंकिंग फैसिलिटी हो गई, मतलब लोन की जरूरत पड़ जाएगी, इंश्योरेंस की जरूरत पड़ जाएगी। ये सारी सर्विसेज कहां से वो ऑब्टेन करेंगे? टर्शरी सेक्टर से। सो एक तरह से हम ये बोल सकते हैं कि जब प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर डेवलप करेंगे, because they are dependent on the tertiary sector, तो उनके डेवलपमेंट से टर्शरी सेक्टर भी ग्रो करेगा, टर्शरी सेक्टर भी डेवलप करेगा। तीसरा पॉइंटर है rise in the income levels. जब लोगों की इनकम लेवल्स बढ़ते हैं, लोग जो है ज्यादा कमाने लगते हैं, तो लोग जो है ना ज्यादा पैसा अपनी सर्विसेज पे खर्च भी करना चाहते हैं, जैसे कि बाहर जाके खाना खाना चाहते हैं, बाहर घूमना चाहते हैं, eating out, tourism, shopping, private hospitals, private schools में अपने बच्चों का एडमिशन कराएंगे, प्रोफेशनल ट्रेनिंग सेंटर्स में जाके ट्रेनिंग लेंगे। तो ये सारी चीजें वो तभी अफोर्ड करेंगे जब उनके पास ज्यादा पैसा होगा। तो क्योंकि लोगों की इनकम्स बढ़ रही हैं over the years, so they are also affording these services. Last pointer is the rise in information technology. Information technology के आने से बहुत सारी नौकरियां क्रिएट हुई हैं इन द सर्विस सेक्टर। हम लोग देख सकते हैं in the past decade new services based on information communication technology have become very very important, very very essential. बहुत इंपॉर्टेंट हो गई हैं, बहुत एसेंशियल हो गई हैं ये सारी की सारी सर्विसेज। ऑल राइट, now बच्चा पार्टी आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है एक्सप्लेन नरेगा 2005। नरेगा नहीं, इसको मनरेगा भी आप बोल सकते हो। तो ये ना बेसिकली यहाँ पर लिख देते हैं हम मनरेगा, यानी कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. Central government यानी कि केंद्रीय सरकार भारत में made a law implementing the right to work in about 625 districts of India. Right to work, काम करने के अधिकार को लागू किया गया है, ठीक है, 625 भारत के जिलों में। इसको ही Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act of 2005 बोला जाता है। इसके अंदर Those who are able to and are in need of work in the rural areas. बच्चों ये तीन चीजें याद रखिएगा, who are able to यानी कि जो काम कर सकते हैं, are in need of work यानी कि जिनको काम की जरूरत है, ठीक है, इन द रूरल एरियाज यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर उन सभी लोगों को काम दिया जा रहा है। कितने दिन का? 100 दिन का काम दिया जा रहा है इन अ ईयर, गारंटीड वर्क, ठीक है। अगर गवर्नमेंट अपनी ड्यूटी में फेल कर जाता है, एम्प्लॉयमेंट नहीं दे पाता है, तो उसकी जगह पर लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस दी जाएंगी। सरकार ने आपसे दावा करा था कि आपको तो 100 दिन काम के मिलेंगे, बट अगर सरकार के पास कोई काम ही नहीं है तो कहां से काम देगी, है ना। तो अगर गवर्नमेंट अपनी ड्यूटी में फेल हो जाती है तो 100 दिन की जो दिहाड़ी बनती है, जो पैसा बनता है, वो आपको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस के जरिए दे दी जाएगी। उसी के साथ the types of work that would in the future help to increase the production from land will be given preference under the act. हाँ, तो जिस हिसाब के काम से जो है production in the future, land production increase होगी, उसी काम को प्रेफरेंस दी जाती है, वही काम दिया जाता है। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आया है, employment conditions prevailing in the organised and the unorganised sector. Basically this is a question जहां पे डिफरेंस किया जा रहा है ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के बीच में और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के बीच में, which is a very very important question. देखिए ऑर्गेनाइज सेक्टर की बात करें तो बच्चों एक पॉइंट तो सभी को पता होना चाहिए, ऑर्गेनाइज्ड का मतलब है जहां पर यूनिट्स जो है वो किसके तहत है, गवर्नमेंट के तहत आते हैं, ठीक है। तो यूनिट्स जो है गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड है, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में जो यूनिट्स हैं वो गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड नहीं है। उसी के साथ ये बड़े यूनिट्स हैं, ये जो है स्मॉल एंड स्कैटर्ड यूनिट्स हैं, ठीक है। These are big units, organise में बिग यूनिट्स आएंगे, यहाँ पे स्मॉल एंड स्कैटर्ड यूनिट्स आएंगे। वहीं पर ऑर्गेनाइज सेक्टर के तहत जो है लेबर लॉज को फॉलो करा जाता है जो सरकार देती है, यहां पर किसी भी लॉ को फॉलो नहीं किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे नो लॉज आर फॉलोड, यहाँ पे लेबर लॉज आर फॉलोड. उसी के साथ ऑर्गेनाइज सेक्टर में कुछ फॉर्मल प्रोसेसेस हैं, प्रोसीजर्स को फॉलो करते हैं, यहाँ पे कोई फॉर्मल प्रोसेसेस प्रोसीजर्स नहीं है। यहाँ पे जॉब सिक्योरिटी होती है, यहाँ कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है। यहाँ पे फिक्स वर्किंग आवर्स होते हैं और अगर कोई ओवर टाइम करेगा तो ओवर टाइम का भी पैसा दिया जाएगा। यहाँ पे कोई फिक्स वर्किंग आवर्स नहीं है, कोई ओवर टाइम का पैसा नहीं दिया जाता है। बेसिकली अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर वर्कर्स का शोषण किया जाता है और कुछ भी नहीं। साथ ही में यहाँ पर तो बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं, बहुत फायदे मिलते हैं, जैसे कि पेड हॉलीडेज है, मेडिकल फैसिलिटीज है, safe working environment, provident fund, ये सारी चीजें आपको ऑर्गेनाइज सेक्टर में मिलेंगी। लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर कोई भी बेनिफिट्स आपको नहीं मिलते, ना तो पेड हॉलीडे, जिस दिन छुट्टी मार ली उस दिन का पैसा नहीं मिलेगा, दिहाड़ी काट ली जाएगी, मेडिकल फैसिलिटीज कुछ नहीं मिलती, सेफ वर्किंग एनवायरनमेंट की भी कोई गारंटी नहीं है और प्रोविडेंट फंड वगैरह कुछ भी नहीं, क्योंकि रजिस्टर्ड ही नहीं है गवर्नमेंट के साथ, ठीक है। तो क्यों मिलेंगी ये सारी फैसिलिटीज? तो ये वाली जो चीजें बच्चों डेफिनेटली यहाँ पर हमको एक चीज रियलाइज होती है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर workers are getting exploited to a very large extent and there is a need to improve the situation, right. उनकी स्थिति को बेहतर बनाने की जरूरत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं और यहाँ पर एक और डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन है कि इसके बीच में डिफरेंस करना है पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के बीच में। अब यार यहाँ पर एक बेसिक सा डिफरेंस होता है कि पब्लिक सेक्टर में सारे जितनी भी चीजें होती हैं ओन और कंट्रोल कौन करता है, उसको सरकार करती है, और प्राइवेट सेक्टर में प्राइवेट इंडिविजुअल्स और कंपनीज के पास ओनरशिप होता है, कंट्रोल होता है। तो यहाँ वही लिखा है, it is under the control of the government, लेकिन this is under the control of the private individuals और कंपनीज। यहाँ पे सारे एसेट्स और सारी सर्विसेज को प्रोवाइड करने की जिम्मेदारी होती है गवर्नमेंट के पास। एसेट्स की ओनरशिप गवर्नमेंट के पास होती है, प्रोवाइड करने की सर्विसेज को भी जिम्मेदारी सरकार के पास होती है। यहाँ पर ownership of assets, delivery of services in the hands of the private individuals और कंपनीज। उसी के साथ main motive is to provide benefits to the people. Basically public sector के अंदर मेन उद्देश्य ये होता है कि लोगों को जो है फायदे दिए जाए, बेनिफिट्स प्रोवाइड करे जाए, बट प्राइवेट सेक्टर के अंदर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे मेन मोटिव है टू अर्न प्रॉफिट, सिर्फ प्रॉफिट कमाना ही यहाँ का मेन उद्देश्य है। Government can raise money through taxes, सरकार जो है पैसा रेज कर सकती है टैक्सेस के थ्रू, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। आपको जो है services, to get services we have to pay money to individuals. तो यहाँ पर अगर आपको कोई सर्विस ऑब्टेन करनी है तो आप जो है प्राइवेट सेक्टर के अंदर क्या करोगे, आपको पे करना पड़ेगा, बहुत ज्यादा पे करना पड़ेगा वो भी। एग्जाम्पल के तौर पे police, army, health, Indian railways etcetera, ये सारे हम आपके पब्लिक सेक्टर में आते हैं, और यहाँ पर रिलायंस कंपनी लिमिटेड, टिस्को एक्सेट्रा, ये सारे आपके प्राइवेट सेक्टर में आते हैं। अच्छा बच्चा पार्टी, एक चीज याद रखिएगा कि जब भी डिफरेंशिएशन आता है पब्लिक और प्राइवेट के बीच में, तो आपको सिर्फ दो से तीन पॉइंटर तक ही लिखना है, और ये तीन पॉइंट्स क्या है मैं बता देती हूँ। तो आप फर्स्ट पॉइंट तो यही लिखोगे कि पब्लिक सेक्टर के अंदर ownership of assets and provision of services is in the hands of the government, और यहाँ पर it is in the hands of the private individuals और कंपनीज। दूसरा पॉइंट आएगा कि ऑब्जेक्टिव क्या है। पब्लिक सेक्टर जो कि गवर्नमेंट के तहत है, उसका ऑब्जेक्टिव हमेशा उद्धार करना है, लोगों का फायदा करना है, ठीक है। तो public welfare is the motive, लेकिन प्राइवेट सेक्टर के अंदर सिर्फ और सिर्फ मोटिव क्या है, टू अर्न प्रॉफिट। तीसरा पॉइंट है जो आप लिखोगे वो होगा एग्जाम्पल का पॉइंट, यानी कि पब्लिक सेक्टर में कौन कौन सी इंडस्ट्रीज आती हैं और प्राइवेट सेक्टर में कौन कौन सी इंडस्ट्रीज आती हैं, ठीक है। That is it. Now let's move on to the, okay, move on क्या खत्म हो गए यहाँ पे क्वेश्चंस, जो जो इंपॉर्टेंट मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस थे इस चैप्टर के। अच्छे से इस चैप्टर को पढ़ लीजिएगा। I will see you in the next session. Take care.